हेलो बच्चा लोग, क्या हाल चाल? मस्त और स्वस्थ। इसी स्वस्थता के साथ स्वच्छ भारत अभियान के तहत हम क्लास दस विज्ञान, जो आपका एक प्यारा सा क्विक रिवीजन हर एक चैप्टर का स्टार्ट कर दिए हैं। इसी तरह से हम मैथ का सलूशन में भी एन सी का जितना भी क्वेश्चन रहेगा उसे किया जाएगा। सामाजिक विज्ञान, हिंदी और इंग्लिश का एकदम इजी वे में किया जाएगा। ठीक, अब हम विज्ञान के पहुँच चुके हैं दूसरे चैप्टर पे। इसके पहले हम विज्ञान का जो सबसे पहला चैप्टर था उसे हमने कर दिया है और सबसे छठवां नंबर चैप्टर वो जो इम्पोर्टेंट था उसे कर दिया है। आज हम पहुँच चुके हैं चैप्टर नंबर दो पे। चैप्टर नंबर दो क्या क्या नाम है? अम्ल, क्षार एवं लवण। पढ़ते आ रहे होंगे अम्ल अम्ल अम्ल, कहते हैं Acid अटैक कर दिए, हम क्या कर दिए Acid अटैक, नमक खा लिए कि नमक का है, सिरका खा रहे हैं घर में ऊ का है, आम खा रहे हैं वो का है, नमकीन पर डे खा रहे हैं बड़े भर बल भर वो क्या है। तो ये सारी चीज़ें हम इसमें आज पढ़ेंगे। ठीक है, तो ये अम्ल क्या होता है इसे हम एक देखेंगे, उसके बाद क्षार क्या होता है उसे देखेंगे। ठीक है, क्षार क्या होता है, अम्ल क्या होता है, लवण क्या होता है, ये सारी चीज़ें हम इसमें आज देखेंगे। ये विज्ञान का चैप्टर नंबर दो है। ठीक, ये क्विक रिवीजन उन लोगों के लिए है जो आपका एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, और इसमें हम हर एक चैप्टर का इम्पोर्टेंट क्वेश्चन, मतलब दो चार एम सी क्यू जो हर साल पूछा जाता है वो सीरीज स्टार्ट किए हैं। इसके पहले हम एक चैप्टर का करा दिए, इसके बाद इसको पढ़ाने के बाद हम तुरंत क्या करेंगे, उसका जो भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन रहेगा हम आपको प्रोवाइड करा देंगे। ठीक, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, थोड़ा सा बेल आइकन चाप दीजिएगा जिससे आपका नोटिफिकेशन भरना भरना आपके पास पहुंचता चला जाए। ठीक है, चलिए हम देखते हैं। पहला टॉपिक है आपका अम्ल। क्या पूछते हैं, अम्ल किसे कहते हैं? मान लेते हैं अम्ल आ जाए शॉर्ट नोट, अम्ल किसे कहते हैं लिखिए, तो कैसे एग्जाम में लिखेंगे। यही सारी चीज़ें पूरा सटीक पॉइंट आपको लिख देना, बस आपका खत्म हो जाएगा। ठीक, ये नहीं कि केवल घुमाएं, बल भर घुमाएं, उसमें ऐसे कर दें वैसे कर दें, अम्ल ये होता वो होता, वो सारी चीज़ें नहीं, आपको सटीक पॉइंट लिखना जिससे आपको क्या करेंगे अच्छा सा नंबर मिल सके। क्या लिखा है, अम्ल। अम्ल क्या होता है, पहला पॉइंट, ये स्वाद में खट्टे होते हैं। ठीक, जैसे आम खा रहे हैं तो उसमें अम्ल है, क्योंकि वो हमें क्या कर रहा है, खट्टा लग रहा है, तो जाहिर सी बात क्या है, वो अम्ल एक खट्टा यानी अम्ल है। आम जो खा रहे हैं वो एक्चुअली अम्ल है। ठीक, पहला पॉइंट। ये क्या कर देता है, ये नीले लिटमस को लाल में बदल देता है। ठीक, यदि अम्ल आपके पास लिटमस पेपर यदि रहेगा तो आपको क्या करेंगे, उस पर यदि अम्ल डालेंगे तो तुरंत वो क्या करेगा, नीले लिटमस को धड़ाक से लाल में कन्वर्ट कर देगा। ठीक, ये था। तीसरा पॉइंट पे लिखें, ये जली विलयन में हाइड्रोजन आयन देते हैं। कौन सा आयन, एच को हाइड्रोजन बोलते हैं। ठीक, ये जलीय विलयन में हाइड्रोजन आयन देते हैं। ठीक, तीन पॉइंट हुआ। अब आते हैं Acid पे। Acid शब्द लैटिन भाषा से लिया गया है जिसका अर्थ होता है खट्टा। ठीक, Acid शब्द लैटिन भाषा से लिया गया है जिसका अर्थ क्या होता है? खट्टा होता है। तो अम्ल के बारे में हम क्या क्या देखें। अम्ल क्या हो, स्वाद में खट्टे होते हैं, ये नीले लिटमस को लाल कर देते हैं, ये जलीय विलयन में हाइड्रोजन आयन देते हैं, और Acid शब्द लैटिन भाषा से लिया गया है जिसका मतलब होता है खट्टा। आपको ऐसे केवल सुनते चले जाना है। ठीक, इसके बारे में लिख दीजिए आप जो तुम्हें पता है इसके बारे में। प्रबल अम्ल किसे कहते हैं? हम प्रबल अम्ल में कौन कौन आता है? एच सी एल आपका प्रबल मतलब स्ट्रांग, स्ट्रांग Acid में कौन आता है? H C L, H two S O four, H N O three. ठीक, तो ये सब आपके प्रबल Acid में आते हैं। अब आते हैं दुर्बल Acid. दुर्बल मतलब एकदम से नाजुक वाले हैं। ठीक है, C H three C O O H, ये एक्चुअली सिरका है, इसे हम बल भर खाते हैं, कोई टेंशन नहीं। ठीक है, ठीक, तो ये आपका, आपका क्या हो जाएगा? दुर्बल अम्ल हो जाएगा। लैक्टिक Acid ये भी आपका दुर्बल अम्ल, ऑक्जेलिक Acid ये भी आपका दुर्बल अम्ल है। तो ये सब जो अम्ल हैं ये एक्चुअली दुर्बल अम्ल हैं। ठीक, अब लिखा है सांद्र अम्ल किसे कहते हैं? सांद्र अम्ल क्या होता है? जिसमें अम्ल अधिक मात्रा में होता है जबकि जल अल्प मात्रा में होता है। सांद्र अम्ल क्या होता है? जब हमारा जिसमें अम्ल अधिक मात्रा में होता है और जल अल्प मात्रा में होता है उसे हम क्या कहते हैं? सांद्र अम्ल कहते हैं। ठीक है, अब आते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे। नेक्स्ट पॉइंट क्या दे रखा है? तनु अम्ल। तनु अम्ल किसे कहते हैं? जिसमें अल्प मात्रा में, यानी जो अम्ल होता है अल्प मात्रा में होता है और जल अधिक मात्रा में होता है। इसे एक छोटा सा डायग्राम से समझते हैं। सांद्र अम्ल पहले समझते हैं क्या, जिसमें अम्ल की मात्रा ज़्यादा है। मान लेते हैं हमारे पास एक कंटेनर है, ठीक है, इसमें हम कितना ले लिए? 200 एम एल हमारा एक्चुअली क्या कर दिए हम, Acid ले लिए, अम्ल ले लिए, अम्ल ले लिए, और इसमें हम 50 एम एल केवल हम क्या लिए हैं, जल की मात्रा लिए। तो बताओ इसमें देखा जाए तो अम्ल की मात्रा क्या है, ज़्यादा है, क्योंकि अम्ल कितना 200 एम एल है और जल देखा जाए तो 50 एम एल। तो ये जो घोल बनेगा वो सांद्र अम्ल बनेगा। कौन सा अम्ल? सांद्र अम्ल बनेगा। ठीक, ये समझ में आया। अब इसी को क्या कर देना है, तनु अम्ल पे अप्लाई कर देना है। इन्होंने भी एक कंटेनर लिया, तो हमें पानी कितना लिया हमने, एक्चुअली 200 एम एल जल लिया। क्या लिया है? जल लिया है। और अम्ल देखा जाए, अम्ल जिसे Acid बोलते हैं, उसमें हम मान लेते हैं कितना पचा, यानी केवल पचास, पच्चीस करते हैं, पचास बोल देते हैं। ठीक, हमने क्या लिया है, पचास एम एल केवल अम्ल लिया। अब दोनों का यदि मिश्रण किया जाएगा तो जल की मात्रा अधिक है, अम्ल की मात्रा कम है। अब क्या लिखा है देखो, अम्ल की मात्रा कम यानी अल्प हो और जल की मात्रा ज़्यादा हो तो उसे हम क्या कौन सा अम्ल बोलेंगे? तनु अम्ल बोलेंगे। आप एक छोटा सा डायग्राम वहाँ बना सकते हैं। ठीक, तो ये था टोटल अम्ल के बारे में। अब नेक्स्ट पे आते हैं क्षार के बारे में। क्षार देखते हैं, क्षार एक्चुअली क्या होता है। ठीक है, क्षार क्या होता है इसे देखते हैं। क्षार क्या होता है यानी जिसे हम क्या बोलते हैं, बेस बोलते हैं। ठीक, अब ये पहले इनकी प्रॉपर्टी देखते हैं। ये स्वाद में कड़वे होते हैं। क्या होते हैं? स्वाद में कड़वे होते हैं, जो लाल लिटमस पेपर को नीले में बदल देते हैं, मतलब अम्ल का जस्ट उल्टा कर देते हैं। ठीक, ये लाल लिटमस पेपर को नीले में बदल देते हैं। ठीक, अब ये क्या करते हैं, ये जली विलयन में ओ एच आयन देते थे, ओ एच आयन दे रहा था, ये क्या दे रहा था, ओ एच आयन देता है। ठीक है, ओ एच आयन देता है। ठीक, ये हो गया। अब आते हैं इसमें देखते हैं क्या क्या देखे क्षार में। ये क्या होते हैं, स्वाद में कड़वे होते हैं। ये लाल लिटमस पेपर को नीले में बदल देते हैं। ये जली विलयन में ओ एच आयन देते हैं। क्या देते हैं, जली विलयन में ओ एच आयन देते हैं। ठीक, अब आते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे। लिखा है प्रबल क्षार किसे बोलते हैं, मतलब स्ट्रॉन्ग बेस क्या है। N A O H, N A O H जो है स्ट्रॉन्ग बेस है, के ओ एच वो भी स्ट्रॉन्ग बेस है, और हमारा सी ए ओ एच का होल ट्वाइस, ये भी आपका एक्चुअली क्या है, एक्चुअली प्रबल क्षारक माना जाता है। ठीक, इतने आपके पास हो गए प्रबल क्षारक हो गए। अब दुर्बल क्षारक किसे कहते हैं, अमोनियम हाइड्रोक्साइड, जिसे हम क्या बोलते हैं, N H four O H बोलते हैं। ठीक, एन एच फोर जो आयन है ये आपका दुर्बल क्षारक माना जाता है। ठीक, कमजोर है। ठीक है, अब आते हैं किस पे, दी दो चार चीज़ें यहाँ टॉपिक दे रखी है। पहला देखा रखा है एल्कली किसे कहते हैं, एल्कली किसे कहते हैं, ये कौन सा टर्म आ गया, जल में घुलनशील क्षारक को क्षार कहते हैं, मतलब जल में घुलनशील क्षारक को क्षार कहते हैं, जैसे N A O H, K O H, M G O H का होल ट्वाइस। ठीक, तो ये सब जो होते हैं एल्कली नेचर के होते हैं। ठीक, अब आते हैं किस पे, लवण यानी salt किसे कहते हैं। लवण अम्ल व क्षार की परस्पर पर यानी अभिक्रिया से प्राप्त होता है, मतलब जो जिसमें लवण किसे कहते हैं, जब हमारा अम्ल और क्षार दोनों प्रेजेंट हो, दोनों पाया जाता है, उसे हम क्या बोलते हैं, नमक बोलते हैं, यानी salt बोलते हैं, लवण बोलते हैं। ठीक, जब हमारे घर में एक्चुअली यूज होता है तो सोडियम क्लोराइड यानी क्या होता है, एन ए सी एल, यानी साधारण नमक का फार्मूला क्या हो जाएगा, एन ए सी एल हो जाएगा। ठीक, ये के सी एल भी साधारण नमक का फार्मूला है, मतलब ये एक तरह का salt है जो खाने में यूज यही किया जाता है, एन ए सी एल यूज किया जाता है, के सी एल नहीं किया जाता। ठीक है, तो ये था इसके लवण के बारे में। अब आते हैं नेक्स्ट पे, यहाँ से थोड़ा सा इंडिकेटर यानी सूचक किसे कहते हैं। ठीक है, सूचक किसे कहते हैं? ठीक, इंडिकेशन। देखिए कहते हैं सूचक किसी दिए गए विलयन में अम्ल या क्षार की उपस्थिति दर्शाते हैं। इनका रंग एवं गंध अम्लीय व क्षार माध्यम में बदल जाता है। इंडिकेटर किसे कहते हैं? जैसे मान लेते हैं एक लिमिट पॉइंट है, उसके इधर आया, इधर आया, मान लेते हैं ये हमारे पास है कंटेनर, यहाँ से हमने क्या कर दिया, मतलब ये में देखो इसमें पूरा फिलअप हुआ, मतलब एक भी यानी एक दो बूंद भी इधर डाला गया तो ये क्या हो जाएगा, आगे चला जाएगा। ठीक, तो इससे पता चलता वो बीच में जो लाइन लगी वो एज ए इंडिकेटर है। ठीक, अब कुछ केमिकल भी ऐसे इंडिकेटर की तरह काम करते हैं, तो वही कह रखा किसी भी यानी सूचक किसी दिए गए विलयन में अम्ल व क्षार की उपस्थिति दर्शाते हैं। अम्ल या अम्ल या क्षार की उपस्थिति दर्शाते हैं, उनका रंग व गंध अम्लीय व क्षार माध्यम में बदल जाता है। ठीक, जैसे मान लेते हैं हमारे पास कोई अम्ल है, मतलब एक ऐसा चीज़ उसमें एक दो बूंद भी डाल दिया जाए तो उसकी प्रॉपर्टी भनाक से क्या हो जाएगी, अम्ल से क्षार में हो जाएगी। तो वो जो ये बता रहे हैं, इंडिकेट कर रहे हैं, रंग हो गया, गंध हो गया, वही तुम्हारा क्या कहलाता है, इंडिकेटर कहलाता है। ठीक, तो ये आपका इंडिकेटर है। अब आते हैं नेक्स्ट पे, सूचक के कितने प्रकार के होते हैं। सूचक आ गए हैं। ठीक, सूचक के प्रकार पहला देखा जाए तो क्या होते हैं, प्राकृतिक सूचक, दूसरा कृत्रिम सूचक, तीसरा आपका गंधी सूचक। प्राकृतिक सूचक ऐसे सूचक जो क्या कर देते हैं, जैसे नेचर के द्वारा होते हैं। ठीक, नेचर के द्वारा, जैसे ये पौधों में पाए जाते हैं। किसमें पाए जाते हैं, पौधों में पाए जाते हैं। ये क्या करते हैं, लिटमस, लाल गोभी पत्ता यानी हाइड्रिलिया पौधे के फूल आदि। ठीक, जो हल्दी वगैरह होती है तो क्या होती है, ये एक्चुअली देखा जाए तो आपका प्राकृतिक सूचक के अंतर्गत आते हैं। किसमें, प्राकृतिक सूचक के अंतर्गत आते हैं। ठीक, मतलब क्या करते हैं, जो पौधों में है कलर, वो प्राकृतिक सूचक है। लिटमस, जैसे लाल गोभी देखे होंगे, लाल जो पत्ता वाली गोभी आती है वो भी क्या है, चुकंदर देखे होंगे, वो सब क्या होता है, ये सूचक का एग्जाम्पल है। अब आते हैं किस पे, यहाँ दे रखा है कृत्रिम यानी संश्लेषित सूचक। इसे किसे कहते हैं, वे रासायनिक पदार्थ है, वे रासायनिक पदार्थ जो क्या कर देते हैं, किसी भी ह्यूमन के द्वारा बनाए जाते हैं। जैसे पहला देखा जाए आपका मेथिल ऑरेंज, मेथिल ऑरेंज एक तुम्हारा क्या है, कृत्रिम सूचक के अंतर्गत आता है। फिनोफ्थलीन क्या होता है, फिनोफ्थलीन होता है, ये भी तुम्हारा प्राकृतिक सूचक के अंतर्गत आता है। ठीक, तो ये दो हैं। अब आते हैं किस पे, गंधी सूचक। गंधी सूचक क्या होते हैं, जैसे हम किसी चीज़ को स्मेल करके देख लेते हैं, अच्छा ये थोड़ा सा ऐसा है, ये ऐसा है, ये ऐसा है। जैसे सिरका देखो कहते हैं बहुत बढ़िया महकता हो भैया, कहाँ लैला है। ठीक, तो वो बता देते हैं क्या, उसी तरह से गंधक सूचक होते हैं। इन पदार्थों की गंध अम्लीय या क्षारीय माध्यम में बदल जाती है। जैसे प्याज हो गया, लौंग का तेल हो गया, प्याज देखेंगे नॉर्मल काटा जाए तो एक दो दिन रख देता बहुत भयानक बदबू करता है, ठीक है। तो वो सब क्या होता है, गंधी सूचक, हम गंध से ही बता सकते हैं ये ऐसा है, ठीक है। तो ये था किसे सूचक और सूचक के प्रकार। अब सूचक कौन किसमें चेंज होगा इसे आप थोड़ा सा एक टेबल के जरिए यहाँ से देख लीजिए, ठीक है। जो भी हम पढ़े हैं प्राकृतिक, कृत्रिम और गंध, ये सारी चीज़ें यहाँ देख लेते हैं। क्या रखा है सूचक, यानी लिटमस पे आते हैं। लिटमस प्राकृतिक सूचक देखा जाए तो लिटमस जो क्या कर देते हैं, नीले को सॉरी लाल को नीला में कन्वर्ट करते हैं। जो नीले पेपर को लाल, यानी सॉरी लाल पेपर को नीले में कन्वर्ट कर देते हैं, नीले लिटमस को लाल, लाल लिटमस को नीले में कन्वर्ट, कन्वर्ट कर देते हैं, ये हमारे प्राकृतिक सूचक होते हैं। जैसे पत्ता का गोभी देखेंगे, पत्ता का गोभी क्या होता है, पत, लाल गो पत्ता गोभी का रस, यानी गंध में परिवर्तन। पहले देखा लाल रहता तो क्या होता, यानी अम्ल के साथ, अम्ल के साथ अब क्रिया यदि करता तो लाल देता है, और क्षार के साथ करेगा तो क्या देगा, हरा कलर देगा, ठीक है। हल्दी वाला देख लेते हैं एग्जाम्पल यहाँ से। देखिए हल्दी देखा जाए तो ये सूचक है एक तरह का। अब मान लेते अम्ल के साथ कोई भी रिएक्शन यदि नहीं करता वो सही रहता है, ठीक। अम्ल के साथ कोई भी रिएक्शन नहीं करता, यदि रिएक्शन करता तो हल्दी हम खाना में डालते हैं तो बहुत सारा अम्ल डाल रहे हैं ना, तो बताओ क्यों कलर चेंज होता है, पीला ही रहता, मतलब कोई भी परिवर्तन नहीं होता, कोई बदलाव नहीं होता। यदि हम क्षार के साथ प्रयोग किया जाए तो क्या हो जाएगा, लाल हो जाएगा। जैसे आपके कपड़े पे यदि देखिए मसाला वसाला, पार्टी में गए हो मसाला वसाला लगा होगा, सब्जी वब्जी लगा होगा, तो आप क्या करिएगा, थोड़ा सा साबुन लगाइएगा, ठीक, थोड़ा सा साबुन लगाइएगा, देखिए उसका कलर क्या हो जाएगा, थोड़ा सा रेड कलर हो जाएगा, ठीक। तो मतलब वो अपना कलर चेंज कर रहा है कि नहीं, तो वही सीधे सारी चीज़ें इसमें होती हैं। अब नेक्स्ट पे आते हैं, लिखा है हाइड्रेलिया, क्या होता है, हाइड्रेजिया के फूल का रंग यदि अम्ल के साथ रिएक्शन कराया जाता है तो नीला हो जाता है, यदि क्षार के साथ रिएक्शन कराया जाता है तो क्या हो जाता है, गुलाबी हो जाता है, ठीक है, गुलाबी हो जाता है। यहाँ से दे रखा है कृत्रिम वाला, कृत्रिम क्या करता है, पहला फिनाप्थिलीन, फिनाप्थिलीन देखा जाए तो अम्ल के साथ रंगहीन होता, मतलब ट्रांसपेरेंट हो जाएगा, कोई भी इसका रंग नहीं होगा, ठीक। अब यदि क्षार के साथ रिएक्शन कराया जाता तो ये कौन सा कलर देता है, गुलाबी कलर देता है। कौन सा कलर, गुलाबी कलर देता है, ठीक। अब आते हैं किस पे, मेथिल ऑरेंज पे। अभी कृत्रिम सूचक पर ही है। मेथिल ऑरेंज क्या करते था, यदि अम्ल के साथ रिएक्शन कराया जाता तो लाल रंग देता है, और यदि क्षार के साथ रिएक्शन कराया जाए तो क्या देता है, पीला रंग देता है। कौन सा रंग, पीला रंग देता है, ठीक है, पीला रंग देता है। अब आते हैं किस पे, गंधी सूचक। गंधी सूचक क्या होता है, जो प्याज वगैरह में होते हैं, ठीक है, प्याज में आते हैं, ठीक। यदि प्याज का रस देखा जाए तो उस अम्ल के साथ क्या होता है, तीक्ष्ण गंध आती है, बहुत भयानक बदबू आती है, ठीक। अब यदि क्षार के साथ रिएक्शन कराया जाए तो कोई भी रिएक्शन होने वाला नहीं है, ठीक, ये था। अब आते हैं किस पे, वेनिला आते हैं। वेनिला फ्लेवर आता है ना एक वो चॉकलेट, वही कह रखा वेनिला हो गया, जो इनका अम्ल के साथ देखा जाए तो समान गंध रहती है, ठीक। अम्ल के साथ सम, यानी जो नॉर्मल समान गंध रहती है वही रहती है, ठीक। और क्षार के साथ देखा जाए तो कोई भी चेंजिंग नहीं होती है, ठीक। अब क्या पूछा है, लौंग का तेल के बारे में आते हैं, ठीक। लौंग का तेल लास्ट में देखा जाए तो अम्ल के साथ यदि रिएक्शन करते तो समान गंध रहती है, कोई नॉर्मल थोड़ा बहुत वही गंध रहता है, ठीक है। अब क्षार के साथ यदि किया जाए तो कोई भी गंध ये नहीं देता है, ठीक। तो ये था सूचक के बारे में। अब क्या समझे सूचक मतलब जो हम देख कर स्मेल कर कर ये सारी चीज़ें मतलब इंडिकेशन कर सकते हैं, तो उसे हम क्या बोलेंगे, सूचक बोलेंगे, ठीक है, सूचक हो गया। अब आते हैं किस पे, यहाँ से आते हैं आपका प्यारा सा नीचे सा, ठीक। अम्ल एवं क्षार की रासायनिक गुण, मतलब अम्ल और क्षार का रासायनिक गुण हम थोड़ा सा देख लेते हैं। क्या होगा जब यदि हम धातु को अम्ल के साथ रिएक्शन कराएंगे या धातु को क्षार के साथ रिएक्शन कराएंगे तब क्या होगा, इसी को हमें आके देखना है, ठीक है। चलिए देखना स्टार्ट करते हैं आपका प्यारा सा यहाँ से, ठीक है। प्यारा सा आपका स्टार्ट करते हैं देखना यहाँ से। भाई कैमरा लगता है वो तेरी, यहाँ से तो स्मार्टफोन वाला था यार, दिक्कत हो गई, ठीक। चलिए कोई आवाज़ थोड़ा सा अब सही हो गई होगी, पहले नहीं सही था, उसी को देखना है, ठीक है। चलिए यहाँ बंद हो गया था, ठीक है। अब यही क्या रखा है, धातु की क्रिया, किससे, धातु की क्रिया। पहले देखा जाए अम्ल के साथ यदि कराया जाए तो क्या होगा, अम्ल के साथ धातु की या शीत क्रिया कराया जाए तो क्या होगा। पहले अम्ल लेंगे, धातु से क्रिया कराएंगे तो सबसे पहले लवण निकलेगा प्लस एक हाइड्रोजन गैस निकलेगी। किसी के साथ करा लीजिए, आप देख सकते हैं अम्ल को यदि धातु के साथ क्रिया करा रहे हैं तो हाइड्रोजन गैस निकले ही निकलेगी, ठीक। नीचे एग्जाम्पल दिया है स्ट्रॉन्ग एसिड यानी एच सी एल है, जेड एन के साथ रिएक्शन कराया तो जिंक क्लोराइड मिलता है प्लस हाइड्रोजन गैस निकलती है। ये नीचे थोड़ा सा रिएक्शन दे रखा है, ठीक है। अब आते हैं किस पे, क्षारक के साथ। क्षारक के साथ क्या होता है, क्षार धातु, क्षार धातु यदि क्षार को धातु के साथ क्रिया कराया जाता है तभी लवण निकलता प्लस हाइड्रोजन गैस निकलती है। जैसे एग्जाम्पल देखे जाए, देखो यानी एन ए ओ एच के साथ यदि जेड एन से क्रिया कराया जाए तो हमारा जिंक यानी सोडियम, सॉरी हाँ क्या रखा रहेगी, यानी सोडियम जिंकेट निकलता। क्या, sodium zincate N A two Z N का Z N O O two निकलता है। और कौन सी गैस निकलती है, एक्चुअली हाइड्रोजन गैस निकलती है, ठीक है, सोडियम जिंकेट हो जाती है, ठीक। मतलब क्या करते हैं, यदि धातु के साथ अम्ल व क्षार की रिएक्शन कराया जाए तो क्या निकला है, सबसे पहले याद रखिए चाहे अम्ल हो या क्षार हो तो हाइड्रोजन गैस निकलनी ही निकलनी है, ठीक है। अब क्या लिखा है, अब यहाँ पर आते हैं एक टेस्ट करते हैं, ठीक। हाइड्रोजन गैस कैसे जानेंगे कि हाइड्रोजन गैस वही निकले, तो क्या लिखना, हाइड्रोजन गैस के निहित परखनली के पास एक जलती हुई मोमबत्ती ले जाती हैं, ठीक। क्या मोमबत्ती लाई जाती है तो पॉप की ध्वनि निकलती है, भौक भौक कैसे बोलता है ना, तो उसी को क्या बोलते हैं, पॉप की ध्वनि निकलती है। इस टेस्ट, इस टेस्ट को हाइड्रोजन की उपस्थिति को दर्शाने के लिए करते हैं, ठीक। कैसे हम जानेंगे, मान लेते हैं हमारे पास यहाँ पर हम रिएक्शन करा रहे हैं इस वेसल में, ये कौन सा वेसल है जी, हम एक छोटा सा एक वेसल इसमें हम रिएक्शन करा रहे हैं तो यहाँ पर हाइड्रोजन गैस रिलीज होगी, कैसे पहचानेंगे? तो यहाँ से हम क्या करेंगे, यदि जलती मोमबत्ती ले जाएंगे तो यहाँ पर जो जल रहा है वो पॉप करेगा, थोड़ा सा क्या करेगा, फट फट की आवाज़ आएगी। ठीक, तो इससे हम जान जाएंगे कि आपका हाइड्रोजन गैस यहाँ से रिलीज हो रही है। ठीक है, आते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे। नेक्स्ट टॉपिक आपके साथ क्या कह रहा है, इसके साथ क्रिया कराते हैं। किसके साथ? धातु कार्बोनेट और धातु बाइकार्बोनेट की क्रिया। किसमें? धातु कार्बोनेट तथा धातु बाइकार्बोनेट के साथ यदि रिएक्शन कराया जाएगा तो क्या होगा। अब ध्यान से सुनिए, इसे सुनते हैं। ठीक, यदि अम्ल के साथ क्रिया कराया जाएगा तब क्या होगा, ध्यान से सुनिए। देखिए, अम्ल के साथ यदि धातु कार्बोनेट को क्रिया कराया जाए तो सबसे पहले लवण निकलता है प्लस कार्बन डाइऑक्साइड प्लस जल। ये वाला चीज़ आप याद रखिएगा। अब जैसा आपका धातु रहेगा उसी के अकॉर्डिंग लवण निकलेगा। ठीक, जैसे यहाँ से एग्जाम्पल ये वाला आप ध्यान से सुनिए क्या दे रखा। देखिए, यह सी एल लिया इन्होंने, अम्ल लिया। एक्चुअली क्या लिखा है, एक्चुअली इन्होंने क्या लिया, अम्ल लिया। अम्ल को हम क्या कर देते हैं, देखो कर दिया N A two C O three से हम रिएक्शन यदि कराते हैं तो हमारे पास क्या बनता है, एक प्यारा सा लवण बनता है जिसे हम एन ए सी एल बोलते हैं। और कौन सी गैस, कार्बन डाइऑक्साइड गैस, और प्लस हमारे पास क्या निकलता है, जल निकलता है। ठीक, तो ये रिएक्शन इसमें होता है। दूसरा देखा जाए, अम्ल यदि धातु बाइकार्बोनेट के साथ क्रिया कराया जाए तो क्या होगा, अम्ल यदि धातु बाइकार्बोनेट के साथ क्रिया कराया जाएगा तो हमसे सबसे पहले लवण निकलेगा, उसके बाद कार्बन डाइऑक्साइड निकलेगा, उसके बाद क्या निकलेगा हमारे पास, जल निकलेगा। ठीक, नीचे देखिए रिएक्शन दे रखा है। एच सी एल को यदि हम क्या करें, N A H C O three के साथ रिएक्शन कराया जाता है तो हमें सबसे पहले वाटर मॉलिक्यूल निकाल देना है। ठीक, वाटर मॉलिक्यूल हमने निकाल दिया, प्लस एन ए सी एल निकाल दिया, देखिए कर दिया यहाँ से एन ए सी यानी H C L H N O three यानी सो सोडियम बाइकार्बोनेट के साथ रिएक्शन कराया जाएगा तो हमारा क्या निकलेगा, एन ए सी एल, मतलब एन ए सी एल निकल गया carbon dioxide plus H two O. मतलब क्या निकालना है, यदि तो हमें क्या निकालना, सबसे पहले लवण निकाल देना है। लवण तो निकालना नहीं, पहले सबसे ज़्यादा कार्बन डाइऑक्साइड और जल निकाल दे, जितना बचा हुआ लवण के फॉर्म में आप लिख दीजिए, कोई टेंशन नहीं है, टेंशन नहीं लेने का, पेंशन लेने का है। ठीक, तो ये था धातु को यदि अम्ल के साथ क्रिया कराया जाए तो हमारा कार्बन डाइऑक्साइड और जल निकलता है। ठीक, अब धातु कार्बोनेट या धातु बाइकार्बोनेट को अम्ल के साथ क्रिया कराया जाए तो कोई भी रिएक्शन एक्चुअली नहीं होता। क्या होता, कोई भी रिएक्शन हमारा नहीं होता। ठीक है, तो ये था हमारा टोटल इसके साथ रिएक्शन। अब नीचे आते हैं, क्या दे रखा है, नीचे आते हैं, क्या दे रखा है, चूने का पानी का टेस्ट। चूने का पानी का टेस्ट कैसे हम करेंगे, सबसे पहले हमें क्या लिखना है, सुनिए, अब यहाँ से लिख लिखते चले जाना है। ठीक है, लिखा है, देखो क्या दिया, उत्पादित कार्बन डाइऑक्साइड को चूने के पानी से प्रवाहित करने पर पानी क्या हो जाता है, दूधिया हो जाता है। क्यों हो जाता है, इसका कारण देखते हैं। देखिए, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, हमने क्या लिया, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड कार्बन डाइऑक्साइड का रिएक्शन कराया तो हमें क्या निकाला, कैल्शियम कार्बोनेट निकला। क्या, कैल्शियम कार्बोनेट निकला, और उसके बगल में हमारा क्या निकल गया, पानी निकल गया। ठीक, ये जो ये जो निकल रहा है यही तुम्हारा क्या होता है, सफ़ेद यानी दूधिया पानी है। ठीक है, तो इतना था इसके बारे में। अब क्या दे रखे हैं, अधिक मात्रा में कार्बन डाइऑक्साइड प्रवाहित करने पर क्या होगा, अधिक मात्रा में कार्बन डाइऑक्साइड प्रवाहित करने पर क्या होगा, इसे ध्यान से सुनिए। कह रखा है, सुनिए, देखिए कैल्शियम कार्बोनेट है, उसे यदि पानी के साथ रिएक्शन कराया जाए, ठीक है, और हमारा कार्बन डाइऑक्साइड के साथ रिएक्शन कराया जाए तो हमारा क्या होता है, जल में घुलनशील सब कुछ घुल जाएगा। क्या हो जाएगा, ठीक है, हमारा एक्चुअली हो जाएगा C A H C O three का होल ट्वाइस होगा टोटल। ये जल में घुलनशील क्योंकि ये एक्वस के फॉर्म में है। ठीक, तो ये था किसके बारे में, चूने की पानी का टेस्ट। सिंपल सा सुनिए क्या रखा है, यदि चूने का पानी के साथ टेस्ट करना है तो हमें क्या करना है, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड को सबसे पहले कार्बन डाइऑक्साइड के साथ रिएक्शन कराना पड़ेगा। ठीक है, रिएक्शन कराना पड़ेगा। उसके बाद हमें क्या लिखना पड़ेगा, एक्चुअली लिखना पड़ेगा हमें कैल्शियम कार्बोनेट प्लस पानी लिख देना। कैल्शियम कार्बोनेट प्लस पानी लिख दिया हमने यहाँ। उसके बाद उसी कैल्शियम कार्बोनेट को दोबारा पानी और कार्बन डाइऑक्साइड के साथ रिएक्शन कराया जाएगा तो हमारा वो आराम से जल में घुल जाएगा, पूरा प्योरली रूप से वो क्या होगा, घुल जाएगा। ठीक, तो ये था टोटल दो एक दो टेस्ट था। ठीक है, अब क्या पूछा है, किसके साथ कौन सा होगा, इसमें देखते हैं। ठीक, अम्ल एवं क्षार की परस्पर अभिक्रिया, अम्ल एवं क्षार की परस्पर अभिक्रिया तो क्या निकलेगा, सुनिए इसे देखिए। सबसे पहले यदि अम्ल और क्षार को रिएक्शन कराया जाएगा तो क्या निकलेगा, ये वाला आप रिएक्शन याद रखिएगा, क्योंकि यदि अम्ल को क्षार के साथ रिएक्शन कराया जाता है, मतलब यदि अम्ल को क्षार के साथ रिएक्शन कराया जाए तो सबसे पहले हमें एक लवण निकलता है प्लस क्या निकलता है, जल निकलता है। ठीक, ये रिएक्शन आप याद रखिएगा। ठीक है, अब आते हैं उदासीन अभिक्रिया क्या होती है। नीचे दे रखा है उदासीन अभिक्रिया। उदासीन अभिक्रिया किसे कहते हैं, इसे ध्यान से सुनिए। उदासीन अभिक्रिया जब अम्ल द्वारा क्षारक का प्रेक्षित प्रभाव तथा क्षारक द्वारा अम्ल के प्रभाव समाप्त हो जाते हैं और परिमाण स्वरूप लवण और जल प्राप्त होते हैं, उदासीनीकरण अभिक्रिया कहलाते हैं। कहने का मतलब क्या होता है, कोई यदि रिएक्शन कराया जाता अम्ल व क्षार को, अम्ल व क्षार को रिएक्शन कराया जाता तो यदि लवण और पानी निकलता, वही क्रिया जो है लवण भी देखो करिए, हमारा जो नमक निकल रहा वो भी उदासीन है, पानी हमारा वो भी उदासीन है। तो मतलब जो भी रिएक्शन प्रोडक्ट में रिएक्शन में प्रोडक्ट निकल रहा है, यदि वो उदासीन है तो उसे हम क्या बोलेंगे, उदासीनीकरण अभिक्रिया बोलेंगे। ठीक, जैसे यहाँ से एग्जाम्पल एक प्यारा सा देखते हैं, देखो कर दिए ये दे रखा।
सोडियम हाइड क्या लिखे हैं, सोडियम हाइड्रोक्साइड, सोडियम हाइड्रोक्साइड इन्होंने लिया है और क्या कर दिया है, एच सी एल से स्ट्रॉन्ग से एशिया करा दिया। ये एक्चुअली ये आपके पास क्या एक अम्ल है और ये एक पास आपके पास क्षार है, इन्हें रिएक्शन कराया जाए तो हमें क्या निकलता है, लवण निकलता है प्लस क्या निकलता है, जल निकलता है। यही चीज़ें जो होती हैं उदासीनी अभिक्रिया कहलाती है। ठीक, अब किसके साथ क्या होगा इसे सुनिए। ये पहला कंडीशन दे रखा है, यदि प्रबल अम्ल तथा दुर्बल क्षार क्या कहता है, प्रबल अम्ल तथा दुर्बल क्षार को रिएक्शन कराया जाता है तो क्या निकलता है, अम्लीय लवण निकलता है प्लस जल निकलता है। क्या निकलता है, अम्लीय लवण निकलता है प्लस आपका सामने जल निकलता है। ठीक है, अब क्या लिखे हैं, यहाँ से नेक्स्ट पे आते हैं। लिखा है दुर्बल अम्ल को यदि प्रबल क्षार के साथ रिएक्शन कराया जाए, मतलब एक दुब-, दुर्बल अम्ल है हमारे पास और प्रबल क्षार है, उससे रिएक्शन कराया जाए तो हमारा क्षारीय लवण बनता है प्लस जल बनता है। जल तो हमेशा बनेगा, ठीक है, चाहे अम्ल अम्ल को रिएक्शन करा दिए, चाहे क्षार क्षार को, चाहे दुर्बल क्षार या प्रबल क्षार को, उससे लेना देना नहीं, मतलब हमें क्या निकालना है, अपने को केवल पानी निकालना है। ठीक है, ये हो गया। नेक्स्ट पे आते हैं इस रिएक्शन पे। इस ये रिएक्शन तुम्हें क्या कह रखा, प्रबल अम्ल को यदि प्रबल क्षार के साथ रिएक्शन कराया जाए तो क्या होगा। सबसे पहले उदासीन लवण बनेगा। क्या बनेगा, उदासीन लवण। देखिए उदासीन लवण बनेगा और हमारे पास क्या एक प्यारा सा जल मॉलिक्यूल निकलेगा। ठीक है, जल मॉलिक्यूल निकलेगा। अब आते हैं नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट क्या दे रखा है, ये वाला आप ध्यान से देखिए, क्या रखा है, दुर्बल अम्ल प्लस दुर्बल क्षार को, किसको, हमारे पास दुर्बल अम्ल है या दुर्बल क्षार है, उससे रिएक्शन कराया जाता है तो हमारा क्या बनता है, उदासीन लवण बनता है और हमारे पास क्या बनता है, एक प्यारा सा जल बनता है। ठीक, ये प्रक्रिया थी टोटल उदासीनीकरण अभिक्रिया के पीछे का। ठीक है, चलिए अब नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट क्या दे रखा है, इसे ध्यान से आप सुनिए। क्या दे रखा है, अम्लों के साथ धातु ऑक्साइड की अभिक्रिया। क्या करना, अम्लों के साथ यदि धातु ऑक्साइड के साथ क्रिया कराया जाएगा तो क्या होगा, मतलब जो भी धातु रहेगा उसमें ऑक्सीजन ऐड रहेगा। जैसे धातु ऑक्साइड को यदि अम्ल से क्रिया करा देते हैं तो लवण प्लस जल निकलता। क्या, धातु ऑक्साइड को यदि अम्ल के साथ रिएक्शन कराया जाएगा तो हमारा क्या निकलेगा, लवण निकलेगा प्लस हमारा क्या निकलेगा, जल निकलेगा। ठीक है, अब एक प्यारा सा एग्जाम्पल यहाँ दिया है, क्या दे रखा है, देखिए हो गया दिया कॉपर ऑक्साइड। कॉपर ऑक्साइड को यदि एच सी एल के साथ रिएक्शन कराया जाए तो हमारा क्यूप्रिक क्लोराइड बनता है। देखो सी यू सी एल टू निकला है कि नहीं, क्यूप्रिक क्लोराइड आपका प्लस क्या निकलता है, आपके पास वाटर मॉलिक्यूल निकल जाते हैं। क्या, वाटर मॉलिक्यूल निकल जाते हैं। ठीक है, ये था इसके बारे में। अब आते हैं उसी को नीचे दिया, कॉपर क्लोराइड के बनने से विलयन का रंग क्या हो जाता है, नीला पड़ जाता है। ठीक, अब क्यों पड़ जाता है इसका रीजन भी सुन लीजिए। धातु ऑक्साइड की प्रकृति क्षारीय होती है क्योंकि अम्ल के साथ क्रिया करके लवण तथा जल बनाते हैं। ठीक, अब धातु ऑक्साइड में कुछ भी ले सकते हैं, कैल्शियम ऑक्साइड, मैग्नीशियम ऑक्साइड या क्यूप्रिक ऑक्साइड, जेडियन ऑक्साइड, कुछ भी आप क्या कर सकते हैं वहाँ से ईजिली ले सकते हैं। ठीक है, अब आते हैं किस पे, ये नेक्स्ट पेज पे आते हैं। नेक्स्ट पेज क्या कह रहा है, इसे ध्यान से सुनिए। लिखा है अधात्विक ऑक्साइड को क्षारों के साथ क्रिया कराने का मतलब, मतलब धात्विक ऑक्साइड, धातु अधातुविक ऑक्साइड मतलब धातु उसमें रहेगा मगर ऑक्साइड रहेगा, ठीक है, धातु अधात्विक ऑक्साइड, ठीक। जैसे एग्जाम्पल में क्या दिया, देखो हमने क्या लिया, अधात्विक ऑक्साइड को यदि क्षार के साथ रिएक्शन कराया जाए तो क्या होगा, हमारे पास एक प्यारा सा लवण निकलेगा और क्या निकलेगा, जल निकलेगा, यानी लवण और जल निकलेगा, ठीक। एग्जाम्पल नीचे दिया है, देखिए इसे। कार्बन डाइऑक्साइड को यदि हम क्या कर दिया, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड के साथ रिएक्शन कराया जाए तो हमारे पास क्या निकलता है, एक्चुअली कार्बन डाइऑक्साइड निकलता है और हमारे पास क्या निकलता है एक्चुअली, एक प्यारा सा जल मॉलिक्यूल निकलता है, ठीक। मतलब क्या कर रहा है, यदि कार्बन डाइऑक्साइड को कैल्शियम हाइड्रोक्साइड के साथ रिएक्शन कराया जाए तो कैल्शियम कार्बोनेट प्लस क्या निकलेगा, एच टू ओ निकलेगा, ठीक है, एच टू ओ इतना सारा चीज़ हमारा निकल जाएगा। हम्म, ठीक है। अब आते हैं नेक्स्ट पे, अधात्विक ऑक्साइड प्रवृत्ति में अम्लीय होते हैं तथा विद्युत धारा में विद्युत धारा प्रवाहित करते हैं। यही आपके क्या होते हैं, विद्युत धारा प्रवाहित करते हैं, ठीक है। अब क्या नेक्स्ट दे रखा है, अब क्या नेक्स्ट दे रखा है, इसे ध्यान से सुनिए, ठीक। कितना है भाई, ये भी तो बहुत सारा है, चलिए एक एक करके सब पढ़ डालेंगे, ठीक है, बहुत सारा है। अब हमको क्या करना है, इजीली पढ़ना है। धातु का साइड हो गया, इसे देख लेते हैं। ये क्या कह रखा है, देखिए जली विलयन, जली विलयन में अम्ल व क्षार, क्या होता है, जली विलयन में अम्ल व क्षार क्या दे रखा है, जल की उपस्थिति में हाइड्रोजन आयन उत्पन्न करते हैं, ठीक। क्या वो करते हैं, जली विलयन में जल की, जली विलयन में अम्ल व क्षार क्या रखा, जल की उपस्थिति में हाइड्रोजन आयन उत्पन्न करते हैं, ठीक। जैसे देखो जली विलयन में देखा जाए तो ये आयन या ये आयन प्रोड्यूस करेंगे ही करेंगे। हम यदि हाइड्रोजन से रिएक्शन कराएँ पानी का तो क्या निकलेगा हमारा, हाइड्रोनियम आयन निकलेगा। क्या निकलेगा, हाइड्रोनियम आयन निकलेगा, ठीक है। यही चीज़ रिएक्शन यहाँ से देखो, हाइड्रोजन हाइड्रोनियम आयन निकलेगा। और दूसरा देखा एच सी एल को यदि हम क्या करें, पानी से रिएक्शन कराएँ तो हमारा क्या निकलेगा, एच थ्री ओ पे पॉजिटिव चार्ज प्लस क्लोरीन पे निगेटिव चार्ज। यही जो टूट रहा है एच, इससे आके जुड़ जा रहा है, ठीक है, और क्लोरीन हमारा अकेला रह जा रहा है, ठीक है। तो ये रिएक्शन था। नेक्स्ट पे आते हैं, जल की उपस्थिति में क्षारक आयन का उत्पन्न करते हैं। जल की उपस्थिति में क्या होते हैं, ओ एच आयन उत्पन्न करते हैं। जैसे एग्जाम्पल दे रखा, देखिए कहती है ये वाला एग्जाम्पल, ठीक है, ये वाला एग्जाम्पल तू भाई ऊपर जा, ठीक है। ये वाला एग्जाम्पल क्या दे रखा है, सोडियम हाइड्रोक्साइड हमारे पास है, यदि पानी के साथ क्रिएक्शन कराया जाए तो सोडियम अलग और ओ ओ एच निगेटिव अलग हो जाएगा, ठीक। यही सारी चीज़ें होती हैं।
ठीक, अब क्या नीचे दे रखा, नीचे दे रखा है मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड के यदि पानी के साथ रिएक्शन कराया जाए तो क्या होगा, M G two plus two O H निकल जाएगा। ठीक, तो ये दो रिएक्शन था इसके बारे में। अब आते हैं नेक्स्ट पे क्या दे रखा है, नेक्स्ट पे ये पॉइंट आप सुनिए, देखिए क्या रखा है। इसमें जो भी चीज़ लिखी है सारी आपकी क्या है, इंपॉर्टेंट पॉइंट अल्बो लेवल है, वही पढ़ा जाएगा जो आपके लिए उपयोगी थोड़ा सा हो। लिखा है सभी क्षार जल में घुलनशील नहीं होते, ये तो हमने मान लिया। जल में घुलनशील क्षारक यानी क्षारक को हम क्या कहते हैं, क्षार बोलते हैं। मतलब ऐसे क्षार जो क्या कर देते हैं, जल में इजली घुल जाए उन्हें क्षार बोलते हैं। ठीक, सभी क्षार क्षारक होते हैं किंतु सभी क्षारक क्षार नहीं होते हैं। ठीक, वही कंडीशन है दोबारा। कहने का मतलब क्या कहता है, देखा जाए तो कह रखा है सभी क्षार क्या होते हैं, सभी क्षार क्षारक होते हैं परंतु सभी क्षारक क्षार नहीं होते हैं। ठीक, अब नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं, इन पॉइंट पे देखते हैं इन्हें क्या लिख रखा है। जल के साथ अम्ल, जल के साथ अम्ल तथा क्षारक को, क्षारक को मिलाते समय सावधानी बरतनी चाहिए, सावधानी बरतनी चाहिए। ठीक है, अब ये सावधानी बरतनी चाहिए हमेशा अम्ल व क्षारक जल या जल में मिला, यानी देखो हम हमेशा अम्ल या क्षारक को, को जल में ही मिलाना चाहिए, लगातार इसी, इसे हिलाना चाहिए क्योंकि प्रक्रिया अत्यंत ऊष्माक्षेपी अपक्रिया होती है। अब ऊष्माक्षेपी और अब ऊष्माशोषी अपक्रिया नहीं देखे हैं तो आप अगले चैप्टर में आप प्यारा सा जाकर आपके देख सकते हैं, एक ही टॉपिक देख सकते हैं उसमें से। ठीक है, इसमें था। अब क्या कह रखे हैं, ठीक है, ये कह रखा है, तू भाई आ जा इधर, कहाँ जा रहे हैं जी। ठीक, चलिए नीचे चलते हैं, स्क्रॉल करके क्या बना दिया बंदा ये तो। ठीक, यही पॉइंट था। ठीक है, अब सुनिए इसके बारे में, देखिए क्या दे रखे हैं, ये तो हो जाने गए। अब यहाँ पर देखो क्या दिया, जल है और अम्ल है। ठीक है, ठीक, यदि अम्ल आपका यहाँ नीचे देखिए कि नीचे आपका क्या एक्चुअली अम्ल प्रेजेंट है, इसमें जल डालेंगे तो ये जो भी चीज, चीज कर रहे हैं ये एक्चुअली आपका गलत है, इससे बर्तन टूट सकता है। जब इंटर में जाएंगे आप तो उसमें पूछा जाएगा H two S O four में पानी मिलाया जाए या पानी में H two S O four मिलाया जाए तो आपका रिएक्शन क्या होगा, ये यदि पढ़े रहेंगे तो आप इजीली कर देंगे। अम्ल में भी, अम्ल में, में अम्ल में कभी आपको पानी नहीं मिलाना है, एक्चुअली पानी में अम्ल मिलाना है। देखिए ये प्रक्रिया देखो, पहले आपका पास जल है उसमें अम्ल मिलाया जा रहा है, ठीक, तो ये प्रक्रिया एकदम से करेक्ट है। ठीक है, अब आते हैं नेक्स्ट पे आते हैं, ठीक है, नेक्स्ट देख लेते हैं ये क्या कर रखे हैं, लिख रखे हैं सांद्र अम्ल जल में मिलाने पर तुरंत उष्मा के कारण मिश्रित असफल अस्फलित हो जाता है और क्या हो जाता है, बहुत भयानक ब्लास्ट होता है जिससे आपका बर्तन टूट सकता है। जो भी आप बर्तन ले रखे हैं बोरेस वो बोरेसिड ग्लास वाला जो ले रखे हैं ब्यूरो तो तुरंत भन्न से फूट जाएगा। ठीक, अब देखिए जल को अम्ल से अम्ल में डालने से मतलब क्या होता है, जल को अम्ल में डालने से क्या होगा, मिश्रित क्या होता है, असफलित होकर बाहर हो जाता है और क्या होता है, स्थानीय ताप के कारण कांच तुरंत भक्क से बोल जाता है। ठीक, इसी का यही कारण है हम क्या कर देते हैं, अम्ल में जल को मिलाते नहीं है, जल में अम्ल को मिलाते हैं। ठीक है, यही प्रक्रिया होती है टोटल टोटल। ठीक है, ये आपका दे रखा है, इसके बारे में कौन क्या है इसे देख लेते हैं प्यारा सा। देखिए कह दिया अम्ल की अपक्रिया, अम्ल के साथ अपक्रिया यदि किया जाएगा, ठीक, धात्विक ऑक्साइड के साथ रिएक्शन कराया जाएगा तो लवण और जल निकलेगा, और धातु के साथ रिएक्शन कराया जाएगा तो हाइड्रोजन गैस और प्लस लवण निकलेगा। ठीक, उसके बाद क्या कर रखा, धातु कार्बोनेट के साथ रिएक्शन कराया जाए तो हमारे पास क्या निकलेगा, लवण प्लस कार्बन डाइऑक्साइड और छोटा सा प्यारा सा जल निकलेगा। ठीक, अब क्षार के साथ रिएक्शन कराया जाए तो हमारे पास लवण प्लस जल निकलेगा। क्या निकलेगा, लवण प्लस जल निकलेगा। ठीक, यदि बाई धातु बाई ऑक्साइड के साथ क्रिया कराया जाए तो हमारे पास क्या निकलेगा, लवण प्लस कार्बन डाइऑक्साइड प्लस जल निकलेगा। ठीक, ये अम्ल के साथ अब क्रिया ऊपर पाँच था। अब इन्हीं को क्या करना है, हमें क्षार के साथ रिएक्शन कराना है। क्षार के साथ यदि अधात्विक ऑक्साइड से क्रिया जाएगा तो लवण प्लस जल निकलेगा। ठीक, यदि धातु के साथ क्रिया जाए कराया जाए तो आपका क्या निकलेगा, एच टू प्लस लवण निकलेगा। क्या निकलेगा, एच टू प्लस आपका लवण निकलेगा। ठीक है, ये हो गया। अब मान लेते हैं हमें क्या करना, इसी क्षार को क्या करते हैं ना, धातु कार्बोनेट के साथ क्रिया कराया जाएगा तो कोई भी रिएक्शन नहीं होता, जो ऊपर हम देख सकते हैं। ये एक्चुअली फ्लो चार्ट है। अम्ल के साथ यदि क्रिया कराया जाएगा क्षारक यानी क्षारक को तो क्या निकलेगा, लवण तथा जल निकलेगा। अब इसी क्षारक को क्या करना है, धातु बाई कार्बोनेट के साथ रिएक्शन कराया जाएगा तभी भी कोई रिएक्शन नहीं होगा। ठीक, ये थे इसके बारे में था। अब आते हैं किस पे, इस पे आते हैं अम्ल व क्षारकों में समानता। सभी पहले देखा जाए तो अम्ल हाइड्रोजन आयन उत्पन्न करते हैं, क्षार ओ एच आयन उत्पन्न करते हैं। ठीक, जैसे नॉर्मल इतना बड़ा पढ़ने से पहले एक प्यार से प्यारा देखें, एच टू ओ के यदि तोड़ा जाए तो हाइड्रोजन आयन यानी ये निकलेगा प्लस ओ एच पे निगेटिव, ये देखा जाए तो क्षार है और ये देखा जाए तो अम्ल है। यही प्रक्रिया सेम टू सेम जल में होती है। ठीक है, अब क्या लिखा है, यहाँ से लिखा है क्षार तथा अम्ल की प्रबलता किस पे डिपेंड करता है, ठीक है, कौन किसमें सारा चीज़ घुल सकता है। क्या लिखा है, किसी क्षार या अम्ल की प्रबलता उसके द्वारा उत्पन्न हाइड्रोजन आयन तथा OH आयनों की संख्या पर निर्भर करता है। जितना ज़्यादा हाइड्रोजन आयन उतना ज़्यादा अम्लीय, जितना ज़्यादा OH आयन उतना ज़्यादा क्षारीय होगा, ठीक है। अब आते हैं, देखो क्या है, सार्वभौमिक सूचक यानी यूनिवर्सल इंडिकेटर क्या करता है, अनेक सूचकों का मिश्रण होता है। ये क्या करता है, यह सूचक किसी विलयन में हाइड्रोजन आयन की उपस्थिति विभिन्न सांद्रता के विभिन्न रंगों को प्रदर्शित कर देता है। बहुत सारे यूनिवर्सल इंडिकेटर तक कुछ भी डाल दिया जाए तो वो इंडिकेशन बता देगा कि किस पे क्या होगा, ठीक है, इस पे हो गया। अब आते हैं पीएच स्केल, जो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसे आपको जानना चाहिए। पीएच स्केल किसी विलयन में उपस्थित हाइड्रोजन आयन की सांद्रता ज्ञात करने के लिए एक स्केल विकसित हुई जिसे हम क्या बोलते हैं, पीएच आयन बोलते हैं, ठीक है, पीएच आयन बोलते हैं। अब पी फॉर क्या होता है, पोटेंज होता है, क्या होता है, पोटेंज होता है, ठीक। देखो पीएच में पी जो है उसका मतलब होता है पोटेंज, जो जर्मन शब्द है जिसका अर्थ होता है शक्ति अगर, क्या होता है एक्चुअली शक्ति अगर होता है, ठीक है। देखो यदि सेवन रहेगा तो आपका क्या रहेगा, उदासीन रहेगा। अब इस पे इतना बड़ा रहने दीजिए, एक छोटा सा यहाँ से आप डायग्राम देख लीजिए, उससे जिससे कॉन्सेप्ट आपका क्लियर हो जाए। ये सेवन है, अब बताओ इधर एट हो जाएगा, नाइन हो जाएगा, टेन हो जाएगा, एंड सो ऑन चले जाइए, ठीक। ये सिक्स हो जाएगा, यहाँ से फाइव हो जाएगा, यहाँ से फोर हो जाएगा, थ्री टू एंड सो ऑन हो जाएगा। अब ये बीच वाला देखिए सेवन, ये जो है इस पे रहेगा तो हमारा क्या रहेगा, एक्चुअली उदासीन, उदासीन रहेगा, ठीक। ये बीच वाले पर रहेगा तो हमारा क्या रहेगा, उदासीन रहेगा, ठीक। यदि सात से इस डायरेक्शन में जाएंगे तो हमारा अम्लीय प्रवृत्ति बहुत ज़्यादा होते चले जाएगा। क्या अम्लीय प्रवृत्ति देखा जाए तो हमारा ज़्यादा होगा, क्या है सात से इधर जाने पर, इधर इंडिकेशन देखिएगा, ठीक, सात से इधर जाने पर क्या होगा, हमारा अम्लीय प्रवृत्ति बढ़ेगा। और देखा जाए सात से आप इधर जाएंगे, मतलब सात आठ नौ दस, दस चौदह इधर जाएंगे, चौदह की तरफ, चौदह तक होता भाई, ठीक, इधर जाएंगे तो हमारा क्षारीय प्रवृत्ति बढ़ेगा। क्या क्षार प्रवृत्ति बढ़ता है, ठीक है। तो इसी को क्या कर दिया, यहाँ से ये लिख दिया गया, ठीक है। अब देखिए यही चीज़ आपको क्या कर देगा, यहाँ से दिया है, क्या दे रखा है देखिए, एक से लेके चौदह तक पीएच ज्ञात करने के ज्ञात करने के लिए उपयोग में लाया जाता है, ठीक है। एक से चौदह हाइड्रोजन आयन देखिए क्या होता है, जो अम्लीय प्रवृत्ति होता है, यही चीज़ की देखा, जितना ज़्यादा क्या होगा अम्लीय प्रवृत्ति हाइड्रोजन आयन बढ़ेगा उतना ज़्यादा तुम्हारा क्या होगा, अम्लीय प्रवृत्ति भी बढ़ेगी, ठीक है। यही चीज़ होता है क्षार और अम्ल में, ठीक। देखिए ये चलिए ये डायग्राम बढ़िया बनाया हुआ है, देखो भाई, ठीक। ये देखो आपका सात है जो एक्चुअली क्या है, उदासीन है। इधर यदि बढ़ेंगे तो क्षार प्रवृत्ति बढ़ेगी, इधर यदि जाएंगे तो अम्लीय प्रवृत्ति बढ़ेगी, यही देखो ये कह रखा है, ठीक।
ठीक है, तो यही सारी चीज़ें आपकी होती हैं। अब आते हैं किस पे, इस पे आते हैं, ठीक है, इस पे आते हैं। क्या लिखा है, दैनिक जीवन में पीएच का महत्व। हमारे जीवन में क्या महत्व है, पहले देखा जाए पौधे एवं पशु पीएच के प्रति यानी क्या होते हैं, संवेदनशील होते हैं। जैसे हमारे शरीर सात से लेकर, ठीक है, सात से लेकर सात दशमलव आठ पीएच परास के बीच में कार्य करता है, ठीक है, परास करता है। यदि वर्षा का जल देखा जाए तो क्या होता है, जब पाँच दशमलव छः से कम होता है तो एसिड वर्षा कहते हैं। मतलब एसिड जो रेन होती है, अम्लीय वर्षा होती है, कितना होती है, पाँच दशमलव छः से कम होती है। कितना, पाँच दशमलव छः से कम होती है, ठीक। ये भी पूछता है कि क्या नहीं, मिट्टी का पीएच आपको याद रख लेना है, ठीक है, मिट्टी का पीएच क्या होगा, तो ये सारी चीज़ें आपको हो जाएंगी, ठीक। अब हमारे यानी जो हमारे पेट में एच सी एल है तो कितना होता है एक्चुअली, एक से लेके दो पीएच होता है, क्योंकि स्ट्रांग एसिड है ना, किसी भी चीज़ को मारेगा भन्न से गला देगा, ठीक। तो इसे आप क्या कर दीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है। ये सारी चीज़ें होती हैं। अब हमारा क्या होगा, दंत क्षय, मतलब हमारा कितना क्या होगा, कभी कभी देखते हैं दांत किसी का सड़ जाता है। लिखा है मुंह का पीएच पाँच दशमलव पाँच से कम होने पर दांत का क्षय आरंभ हो जाता है। लो भैया, दांत अभी सड़ना स्टार्ट हो गया, ठीक है। तो ये सारी प्रक्रिया होगी, पीएच यानी चेंज होगा तब क्या होगा, तो ये सारी चीज़ें ऐसे ईजिली आपकी होती चली जाती हैं, ठीक है। रसायन में क्या होता है, आत्मरक्षा करने के लिए भी बहुत सारी चीज़ें होता हैं, ठीक। हमारे पेट में यदि न रहे एच सी एल तो हम जो भी चाट फुल्की बर्गर हुर रहे हैं तो क्या दिक्कत हो जाएगी, ठीक। क्योंकि देखो नाली पर मोस्टली रहते हैं, यदि बैक्टीरिया उसमें ग्रो करें, हमारा एच सी एल उन्हें नहीं मारेगा तो हमें ही मार देंगे वो, तो यानी हमारे पीएच भी होना ज़रूरी है, ठीक। यहाँ से कुछ दे रखा है, यहाँ से जोन क्या होगा, प्रबल अम्ल, प्रबल अम्ल, उदासीन लवण क्या बनाएंगे, वो जो हम चार्ट पे देखें वही चीज़ लवणों का यहाँ से पीएच दे रखा है, ठीक है। यही चीज़ सारी क्या होती हैं आपका ईजिली हो जाती है, ठीक। चलिए आते हैं नेक्स्ट पे, आपका ये निकलते हैं साधारण नमक का रसायन, ठीक है। साधारण नमक जो हम नॉर्मल एक नाम देखते हैं उसके लिए देखिए यहाँ से आपको क्या कर देते हैं, ऐसे डिवाइड कर देते हैं, ठीक, प्लास्टर ऑफ पेरिस, ठीक। अब देखिए क्या दिया, hydrogen di hyd sorry sodium hydroxide, जिसका फार्मूला क्या है, एन ए ओ एच, ठीक, ये हो गया। अब दूसरा देखा जाए आपका विरंजक चूर्ण, विरंजक चूर्ण का फार्मूला क्या है, C A O C L two. Baking soda का फार्मूला क्या है, एच यानी N A H C O three. धावन सोडा का क्या होता है, एन ए, देखिए यहाँ पर धावन सोडा ये पूछता है बाबू, यही पूछता है आपको देगा धावन सोडा का नाम, आप क्वेश्चन उठा के देख लिए धावन सोडा का नाम दिया होगा, ठीक है। धावन सोडा, या धोने का सोडा बात एक है, या खाने का सोडा, प्लास्टिक का पेरिस, ऐसे फार्मूला पूछ देगा तुमसे एक नंबर में, ठीक है। तो धावन सोडा का फार्मूला क्या है, N A two C O three into ten H two O, ठीक। अब आते हैं नेक्स्ट पे plastic, plastic of plaster, plaster of Paris, जिसमें क्या होते हैं सी ए एस ओ फोर और हाफ एच, यानी कितना दो सही एक बटे दो एक्चुअली एच टू ओ होता है, ठीक। यही दिया है आपका सामने, ठीक। मतलब क्या होता है, जैसे मतलब सी ए एस ओ फोर है उसका क्या कर दीजिएगा वन सॉरी टू नहीं रहेगा जी, one upon two H two O रहेगा, ठीक। ये चीज़ ये तो होता है उसका प्लास्टर ऑफ पेरिस का फार्मूला। अब इन्हीं के साथ क्या करेंगे, रिएक्शन देखते हैं किसके साथ क्या होगा, इनकी प्रॉपर्टी देख लेते हैं, ठीक, और इनका उपयोग देख लेते हैं, उसके बाद ये नमस्ते हो जाएगा, ठीक। देखिए क्या दिया, सोडियम हाइड्रोक्साइड, सोडियम हाइड्रोक्साइड के जलीय विलयन जल लवण से विद्युत प्रवाहित करने पर वियोजित होकर सोडियम हाइड्रोक्साइड उत्पन्न करते हैं। यह प्रक्रिया क्लोर क्षार प्रक्रिया कहते हैं। क्या कहते हैं, क्लोर क्षार प्रक्रिया कहलाते हैं। इसमें क्या होता है, एन ए सी एल यदि पानी के साथ रिएक्शन कराया जाएगा तो हमारा क्या निकलेगा, एक्चुअली देखो हम क्या बोल रहे हैं, गैस को यानी कि सी एल टू गैस निकलेगा प्लस हाइड्रोजन गैस, जो भी बचा है यहाँ पर आपको क्या कर देना है, एक्चुअली लिख देना है, ठीक। तो किस पे क्या होगा, यदि विद्युत से कराए जाएंगे तो क्या होगा, तो एनोड पे हमारा क्या होता है, क्लोरीन होगा, क्योंकि एनोड पॉजिटिव चार्ज है, ठीक। कैथोड देखा जाए तो क्या होता है, कैथोड पर एक्चुअली तुम्हारा क्या होता है, एच टू, मतलब उस पे कैथोड पे देखा जाए तो क्या होता है, यानी एच पे क्या होता है, पॉजिटिव चार्ज होता है, तो कैथोड पे निगेटिव चार्ज है, तो यानी पॉजिटिव चार्ज से निगेटिव चार्ज कैथोड पे जाके आराम से रिएक्शन कर लेगा, ठीक। कैथोड के पास क्या होता है, एन ए ओ एच का विलयन बनता है। अब अब देखते हैं सोडियम हाइड्रोक्साइड का उपयोग कहाँ है, ठीक है, उपयोग कहाँ, देखिए कर दिया एच टू ईंधन मार्गरीन में, ठीक। दूसरा देखा जाए आपका पीसीबी पाइप वगैरह जो देख रहे हैं, सीएफसी हो गया, इन सबको स्वच्छता के प्रदान करने के लिए, ठीक। जैसे नाली में देखे होंगे क्या होता है, बहुत सारा कीड़े रहते हैं, उसमें क्लोरीनी के क्लोरीनीकरण किया जाता है, जिससे सारी बैक्टीरिया किल हो जाते हैं। जो पानी का पीने का पानी होता है उसमें भी यही प्रक्रिया की जाती है, ठीक। एस सी एल इस्पात की कमी तथा औषधि बनाने में की जाती है। एन ए ओ एच जो क्या होता है, ग्रीज हटाने के लिए की जाती है, कागज़ साबुन आदि बनाने के लिए की जाती है। N A sorry sodium sorry कहाँ दे रखा जी, C L two plus N A O H के साथ क्या कर देता है, विरंजक चूर्ण तथा घरेलू विरंजक जो भी वस्त्र विरंजक जो कपड़ा वपड़ा धोते हैं, यही आपका फार्मूला उसमें होता है। तो ये था सोडियम हाइड्रोक्साइड के बारे में, ठीक। अब एक प्यारा सा देख लेते हैं यहाँ पर क्या आपका विरंजक चूर्ण, विरंजक चूर्ण क्या होता है इसे आप देखते हैं, ठीक है। विरंजक चूर्ण क्या होता है, देखिए बुझे सोने शुष्क बुझे हुए चूने को, ये चूने शुष्क बुझा हुआ चूना है, पर क्लोरीन की अभिक्रिया कराया जाएगा तो विरंजक चूर्ण भरने से बन जाता है। क्या दे रखा है देखिए, क्या दिए ये वाली प्रक्रिया आप सुनिएगा, देखो क्या दिए, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड को यदि सी एल टू के साथ रिएक्शन कराया जाता है तो हमारा क्या बनता है, एक्चुअली ये विरंजक चूर्ण बन जाता है, प्लस हाइड यानी पानी बगल में निकल जाता है। ये विरंजक चूर्ण का फार्मूला है।
इसका उपयोग कहाँ पर होता है इसे देख लीजिए। देखो कर दिया, पहला देखा जाए तो क्या होता है, वस्त्र उद्योग में सूती व तथा सूती व लीने लाइनल का जो कपड़ा नाइलन का बोलते हैं ना, वो विरंजक करने के लिए, रंग करने के लिए। दूसरा, कागज़ की फैक्ट्री में लकड़ी के मज्जा के विरंग विरंजन के लिए, ठीक। तीसरा देखा जाए आपका क्या होता है, रासायनिक उद्योगों में एक उपचायक के रूप में, क्या एक उपचायक के रूप में। और नेक्स्ट देखा जाए तो क्या होता है, पीने वाले जल को विषाणुओं से मुक्त करने के लिए तथा रोगाणुनाशक के रूप में किया जाता है। ये किया जाता है तो आपका पानी थोड़ा सा साफ हो जाता है, जिसे हम क्या कर सकते हैं, आराम से ड्रिंकेबल पी सकते हैं, ठीक है। तो ये था विरंजक चूर्ण के बारे में, ऐसे छोटा सा आप शॉर्ट स्क्रीन ले सकते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट क्या दे रखा, इसे आप ध्यान से सुनिए। देखो क्या दिया, अब हम हमें क्या निकालना, बेक कहाँ खोज रहे हो जी, ठीक है। यहाँ से हमें निकालना है क्या, एक्चुअली सोडियम कहाँ चला गया जी, यानी बेकिंग सोडा निकालना। देखो सोडियम क्लोराइड के साथ रिएक्शन कराया जाएगा, पानी का प्लस कार्बन डाइऑक्साइड का प्लस अमोनिया गैस का, इतनी सारी चीज़ों को रिएक्शन कराया जाएगा तो अमोनियम क्लोराइड निकलेगा और हमारे पास क्या निकलेगा, बेकिंग सोडा निकलेगा, बेकिंग सोडा निकलेगा। यह एक दुर्बल असंरक्षक क्षारक होता है, ठीक है। ये क्या करता है, खाना पकाते समय यही सारी चीज़ें, देखो खाना पकाते समय गर्म करने पर इसकी अपक्रिया होती है, देखिए ये सारी चीज़ें होती है। तो कार्बन डाइऑक्साइड पर होती है, वाटर पर वो नहीं, वाटर प्रोड्यूस होता है तो प्लस हमारे पास सोडियम कार्बोनेट निकलता है। जैसे गुलगुला उलगुला बनाया जाता है, तंदूरी रोटी बनाया जाता है, इसी का प्रयोग किया जाता है खाने वाले सोडे का, ठीक है, जिसे हम बेकिंग सोडा कहते हैं, ठीक। नीचे क्या दे रखा है, इसका उपयोग देख लेते हैं, ठीक है। उपयोग दे रखते हैं, देखिए यहाँ से दे रखा। पहला देखा जाए तो यानी बेकिंग पाउडर के रूप में। दूसरा देखा जाए खरीम को उपजाऊ तथा मुलायम बनाने के लिए, उपजाऊ नहीं उठ जाना, खरीम उठ जाना, इस सब के पावरोटी बनाने में किया जाता है। एंटीऑक्सीडेंट के रूप में यूज किया जाता है। अग्निशामक यंत्र, देखो इसका अग्निशामक यंत्र में भी किया जाता है। सोडा अम्ल क्या हो जाता है, अग्निशामक यंत्र में भी प्रयोग किया जाता है, ठीक। इतना चीज़ हम क्या कर सकते हैं, सोडा को यूज करते हैं, बेकिंग सोडा का यूज कर सकते हैं, ठीक। नेक्स्ट पे दे रखे हैं धावन सोडा, आप ऐसे स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक। धावन सोडा के बारे में देखते हैं, ठीक, क्या होता है एक्चुअली देखा जाए तो आपका इसका फार्मूला यहाँ ऊपर दे रखा है, ठीक है, ऊपर दे रखा है। क्या लेते हैं, सोडियम कार्बोनेट के पुनः क्रिस्टलीकरण से धोने का यानी धोने का सोडा प्राप्त होता है। यह एक क्षारीय लवण होता है। क्या होता है, क्षारकीय लवण होता है, जिसका फार्मूला यहाँ पर होता है N A two C O three, मतलब सोडियम बाइकार्बोनेट के यदि पानी के साथ रिएक्शन कराया जाता है तो हमारा क्या बनता है, आपका धोने का सोडा बन जाएगा, धावन सोडा बन जाएगा। तो इसका उपयोग क्या करना, सबसे पहली बात जब धावन सोडा तो कपड़ा वगैरह धोने में लिखा है, कांच साबुन कांच उद्योग में किया जाता है, बोरेक्स में प्रयोग किया जाता है, हम अपने घर में साफ सफाई के लिए किए जाते हैं, यानी जल की कठोरता घटाने के लिए किया जाता है। जैसे हम सरफ डाल देते हैं तो क्या हो जाता है, आपका कड़ा कपड़ा एकदम वीआईपी तरीके से साफ हो जाता है। ठीक, इसका उपयोग इसमें आप कर सकते हैं। ठीक, नीचे क्या दे रखा है, इसमें आते हैं plastic of Paris. Plastic of Paris का फार्मूला देखिए सामने आपका यही पूछता है सटीक सटीक फार्मूला याद रखिए, एक दो उपयोग याद करिए और छोटा सा रिएक्शन इस पे काम आपका बन जाएगा। जिप्सम को 273 केल्विन पर गर्म करने पर जल के अणु का त्याग कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट और अर्थ अर्ध हाइड्रेट पोप निक पोप प्राप्त होता है। ठीक है, पोप प्राप्त होता है जिससे आपका क्या हो जाएगा, ये एक्चुअली देखो कर दिया जिप्सम हो गया। ठीक, देखो कर दिया यहाँ से यहाँ पर ये कर दिया, पानी के साथ रिएक्शन करा दिया, जिप्सम आपका बन गया। ठीक, अब इसका उपयोग किए किसमें किया जाता है, प्लास्टर ऑफ पेरिस, नाम से ही पता, प्लास्टर रूम में जो किया जाता है, हड्डी उड्डी टूटने जाती है तो उसमें जोड़ने में काम आता है। प्लास्टर ऑफ पेरिस का उपयोग डॉक्टर टूटी हुई हड्डी की सतह पर स्थिर कर देते हैं। जैसे प्लास्टर कहते हैं, हाथ टूट गया भाई प्लास्टर लगा दिया जाए तो एक्चुअली प्लास्टर ऑफ पेरिस होता है। खिलौना बनाने में, सजावट का उपयोग करने में, अब क्या लिखना है, सतह को चिकना आदि बनाने में इसका प्रयोग किया जाता है। ठीक, अब क्या दे रखा है, क्रिस्टलन का जल। अब ये सटीक चीज़ें दो चार चीज़ें दे रखी है, इसे आप देख लीजिए। ठीक, क्रिस्टलन का जल, लवण एक सूत्र इकाई में जल को निश्चित अणु की संख्या को क्रिस्टलन का जल कहते हैं। क्या कहने का मतलब, लवण के एक अणु एक सूत्र इकाई में, एक सूत्र इकाई में जल की, जल के निश्चित अणु की संख्या को क्रिस्टलन का जल कहते हैं। क्या क्रिस्टलन का एक्चुअली जल बोलते हैं। ठीक है, इसी को क्या बोला जाता है, इसका उपयोग देख लेते हैं। उसके बाद उपयोग देखिए क्या उदाहरण दे रखा है यहाँ से देखो, ये देखा C E S O four five H two O में कितना जल है, पाँच जल है, यानी N A two C O three में into ten H two O दस जल है। यहाँ से सबसे लास्ट में क्या दे रखा है, C A S O four into two H two O में दो अणु जल है। ठीक, तो यही आपका क्या था टोटल, टोटल आपका ये क्रिस्टलन का जल। अब आते हैं तुरंत हम आपके सबसे टॉप वाले पोर्शन पे, इस वाले पोर्शन पे। इस तरह से देखा जाए तो चैप्टर टू का एक क्विक रिवीजन किया गया हम अम्ल, क्षार एवं लवण का। ठीक है, इसी तरह से वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिएगा और शेयर करिएगा। तब तक के लिए बाय, मिलेंगे फिर अगले और नेक्स्ट टॉपिक पे। ठीक है।